नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सिक्स की NCERT History का चैप्टर सिक्स के क्वेश्चन आंसर्स को लेकर के आया हूं। और आज के इस चैप्टर से हमको पूरे 25 क्वेश्चंस मिलते हैं, जो कि सारे के सारे क्वेश्चन प्राचीन भारत के इतिहास के हैं। ओके, और आज के इस चैप्टर का नाम है राज्य राजा और एक प्राचीन गणराज्य। ओके, तो आज हम बहुत कुछ जानेंगे अपने प्राचीन भारत के इतिहास का। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैप्टर वन से लेकर के फाइव तक के Videos को नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा। इन सारे चैप्टर्स में हमने आप लोगों को कई सारे क्वेश्चंस को बताए हैं जो कि सारे के सारे प्राचीन भारत का इतिहास के हैं। ओके, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन दिया जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन से उत्तर वैदिक ग्रंथ हैं? पहला ऋग्वेद, दूसरा यजुर्वेद, तीसरा अथर्ववेद, चौथा ब्राह्मण ग्रंथ या फिर पांचवा उपनिषद। इन पांचों में से कौन से ग्रंथ वैदिक ग्रंथ हैं? तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके आप सही उत्तर का चयन करिएगा। दिया जा रहा है ऑप्शन ए केवल एक और दो यानी ऋग्वेद और यजुर्वेद, ये दोनों ही उत्तर वैदिक ग्रंथ हैं, या फिर ऑप्शन बी केवल एक, दो और तीन अर्थात यजुर्वेद, अथर्ववेद और ब्राह्मण ग्रंथ, ये तीन हैं जो कि वैदिक ग्रंथ हैं, या फिर ऑप्शन सी अर्थात केवल चार और पांच, ठीक है, ये दोनों, या फिर ऑप्शन डी, ऑप्शन डी में दिया जा रहा है कि केवल तीन, चार और पांच अर्थात अथर्ववेद दो, तीन, चार, पांच, ठीक है, दो भी है, तो ऑप्शन डी में दो, तीन, चार, पांच है अर्थात यजुर्वेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण ग्रंथ और उपनिषद। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि पहले का कौन सा सही होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। चलिए अब आपको हम इसका आंसर बताते हैं। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ये चारों ही वैदिक ग्रंथ हैं। अब इसकी व्याख्या को भी मैंने यहाँ पर रख लिया है, तो व्याख्या की मदद से हम इस पूरे सवाल को समझेंगे कि पूरे कहानी क्या है आखिर इसकी। सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और जो ब्राह्मण उपनिषद हैं, ठीक है, ब्राह्मण उपनिषद तथा अन्य कई ग्रंथ ऋग्वेद के बाद में रचे होने के कारण इन्हें उत्तर वैदिक ग्रंथ कहा जाता है। चारों वेदों में ऋग्वेद सबसे पुराना है। ऋग्वेद के काल को ऋग्वैदिक काल के नाम से जानते हैं। ये ग्रंथ उत्तर भारत में खासकर गंगा यमुना क्षेत्र में रचे गए। पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान और उनके संपादन की विधियां बताई गई हैं। इनमें सामाजिक नियमों के बारे में भी बताया गया है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू दिया जा रहा है कि उत्तर वैदिक वैदिक कालीन वर्ण विभाजन के आधार पर ब्राह्मणों का स्थान और कार्य क्या था। तो इसके यहाँ पर चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं, अर्थात ब्राह्मणों का स्थान और कार्य ऑप्शन ए के ऑप्शन में दिया जा रहा है कि चौथा था, और सेवा इनका कार्य था, या फिर ऑप्शन बी इनका जो स्थान था वो था प्रथम और ब्राह्मणों का कार्य था यज्ञ करना। ऑप्शन सी ब्राह्मणों का जो स्थान था वो था दूसरा और इनका कार्य था रक्षा करना, या फिर ऑप्शन डी अर्थात इनका काम था व्यापार करना और इनका जो स्थान था वो था तीसरा। चलिए इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। जो वैदिक काल में वर्ण विभाजन किया गया था उसके अनुसार ब्राह्मणों का जो स्थान था वो था प्रथम और इनका कार्य था यज्ञ करना और पूजा पाठ करना। तो इसकी यहाँ पर व्याख्या भी दी गई है। अब व्याख्या की सहायता से हम पूरे प्रश्न को समझेंगे। वैदिक काल में पुरोहितों ने लोगों को चार वर्गों अर्थात ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में विभाजित किया था, जिसे वर्ण कहते हैं। प्रत्येक के अलग-अलग कार्य निर्धारित थे। प्रथम वर्ग ब्राह्मणों का था जो कि वेदों का अध्ययन करते थे और यज्ञ करते थे। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैदिक कालीन वर्ण विभाजन के आधार पर क्षत्रिय का स्थान और कार्य क्या था? ऑप्शन ए इनका स्थान था प्रथम और इनका कार्य था यज्ञ करना। ऑप्शन बी इनका जो स्थान था वो था तीसरा और इनका कार्य था व्यापार करना। ऑप्शन सी इनका स्थान था चौथा और इनका कार्य था सेवा करना, या फिर ऑप्शन डी अर्थात इनका स्थान था दूसरा और इनका कार्य था रक्षा करना। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आपको आंसर किस कुछ इस प्रकार से देना है, जैसे कि तीसरा का पहला अगर सही हो, ठीक है, तो आपको तीसरा का ए ऐसे देना है। ठीक है, तो ये होगा आपका आंसर। ए ये बल्कि गलत है। चलिए इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका आंसर डी बिल्कुल करेक्ट है। अर्थात जो उत्तर वैदिक काल में विभाजन किया गया था, तो विभाजन के आधार पर जो क्षत्रिय थे उनका स्थान दूसरा रखा गया था और इनका कार्य था रक्षा करना। ठीक है, क्षत्रिय दूसरे स्थान पर थे जो कि शासक वर्ग था। ठीक है, इनका युद्ध, इनका कार्य था युद्ध करना और लोगों की रक्षा करना। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। वैदिक कालीन वर्ण विभाजन के आधार पर शूद्र का स्थान और कार्य क्या था? ऑप्शन ए दूसरा स्थान था और इनका कार्य था रक्षा करना। ऑप्शन बी प्रथम कार्य था और प्रथम स्थान था इनका और इनका कार्य था यज्ञ करना। ऑप्शन सी इनका स्थान तीसरा था और इनका कार्य था व्यापार करना। ऑप्शन डी इनका स्थान चौथा था और इनका कार्य था सेवा करना। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन डी इसका भी बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात इनका जो स्थान था वो था चौथा और इनका कार्य था जो ऊपर के जो तीन वर्ग हैं, कौन कौन से वर्ग? पहला है ब्राह्मण, दूसरा है क्षत्रिय और तीसरा है जो व्यापार करते हैं। ठीक है, इन तीनों वर्गों की सेवा करना इनका कार्य था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर पांच को। बल्कि इसका आंसर तो आपको पता ही होगा। ये दिया जा रहा है कि वैदिक कालीन वैदिक कालीन वर्ण विभाजन के आधार पर विष अर्थात जिसको वैश्य कहा जाता है, वैश्य का स्थान और कार्य क्या था? ऑप्शन ए इनका स्थान दूसरा था और इनका रक्षा करना कार्य था। ऑप्शन बी प्रथम था स्थान और इनका कार्य था यज्ञ करना। ऑप्शन सी इनका स्थान तीसरा था और इनका कार्य था व्यापार करना। ऑप्शन डी इनका स्थान चौथा था और इनका कार्य था सेवा करना। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात जो वैदिक काल में वर्ण विभाजन किया गया था उसके आधार पर विष अर्थात जो वैश्य थे इनका कार्य था, इनका स्थान था तीसरा, और इनका इनके अंदर जो इनके कार्य के अंदर क्या, क्या आता है कि पशु कृषक थे ये और पशुपालन करते थे, व्यापार व्यापार आदि ये करते थे। चलिए इसके बाद में अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। ये थोड़ा सा बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है। कथन दिया जा रहा है कि उत्तर वैदिक काल में प्रायः महिलाओं को शूद्रों के समान माना जाता था, माना गया था, ठीक है। इसका कारण यह था कि उत्तर वैदिक काल में सामान्यतः महिलाओं तथा शूद्रों को वेदों के अध्ययन का अधिकार नहीं था, ठीक है। तो इसके यहाँ पर कुछ कूट दिए जा रहे हैं, कूट के माध्यम से आपको इसका आंसर देना है। ऑप्शन ए अर्थात ए सही है और आर ए आर दोनों सही है और आर ए का सही स्पष्टीकरण है, अर्थात जो ये कथन दिया जा रहा है ये भी सही है, कारण ये भी सही है और इसका ये कारण ये भी सही है, ठीक है। तो ऑप्शन बी में दिया जा रहा है कि ए आर दोनों सही है परंतु आर जो है ये ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है, ठीक है। ऑप्शन सी में दिया जा रहा है कि ए सही है परंतु आर गलत है। ऑप्शन डी में दिया जा रहा है कि ए गलत है परंतु आर सही है। तो इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सिक्स का ए सही होगा या फिर बी सही होगा या फिर सी सही होगा या फिर डी सही होगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट होगा, ये वाला, ठीक है। ये इसका देखिए ये भी सही है और ये भी सही है, लेकिन इसका जो स्पष्टीकरण ये दे रहा है ये कारण गलत है। इस वजह से महिलाओं को शूद्र माना जाता था, ये कारण इसका गलत है। इसकी व्याख्या दी गई है, अब व्याख्या के माध्यम से हम इसको समझेंगे। उत्तर वैदिक काल में प्राय औरतों को शूद्र के समान माना गया था। सामान्यतः महिलाओं तथा शूद्रों को वेद अध्ययन, वेद के अध्ययन का अधिकार नहीं था, लेकिन ये जो कारण दिया जा रहा है ये गलत है, ठीक है। इसके बाद में अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दिया जा रहा है कि वैदिक काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन दिया जा रहा है क्षत्रिय और वैश्य दोनों को यज्ञ, दोनों को ही यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। दूसरा दिया जा रहा है कि शूद्रों को अछूत माना जाता था। और तीसरा कथन है सभी वर्गों का निर्धारण जन्म के आधार पर होता था। इसके बाद में उपर्युक्त कथनों के, उपर्युक्त कथनों में से कौन से कथन सही हैं, ठीक है। तो इसका आंसर जल्दी से हमको दीजिएगा कि केवल एक सही अर्थात ऑप्शन ए, या फिर ऑप्शन बी केवल दूसरा सही है, या फिर ऑप्शन सी अर्थात एक और तीन सही है, ये दूसरा वाला गलत है, या फिर ऑप्शन डी अर्थात केवल दो और तीन सही है, ये वाला और ये वाला, ये वाला गलत है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ऑप्शन ए बी सी में से और डी में से कौन सा ऑप्शन सही है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, अर्थात केवल एक और तीसरा सही है। यहां पर जो दिया जा रहा है कि शूद्रों को अछूत माना जाता था, ये यहां पर गलत दिया जा रहा है। क्यों, आइए देखते हैं।
दिया जाए कि वैदिक काल में क्षत्रिय और वैश्य दोनों को यज्ञ करने का अधिकार था। अछूत की अवधारणा वैदिक काल के बाद में आई थी, ठीक है। ये जो अछूत की अवधारणा थी वैदिक काल में नहीं थी, वैदिक काल के बाद में ये अवधारणा आई थी और उत्तर वैदिक काल तक शूद्रों को अछूत नहीं माना जाता था। बाद के काल में शिल्पकार है, शिकारी है और जो इसके बाद में भोजन संग्राहक हैं तथा शवों को जलाने वाले जो थे और शवों को दफनाने वाले थे, इसके बाद में लोगों, इन लोगों को छूत माना जाना लगा था, ठीक है। इन लोगों को छूत कब माना जाने लगा था? वैदिक काल के बाद में, ठीक है। अब वैदिक काल के अंत तक उत्तर वैदिक काल में सभी वर्गों का निर्धारण जन्म के आधार पर ही होने लगा था। जैसे कि उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण अगर उस किसी बच्चे के माता-पिता अगर ब्राह्मण है तो उसका जो जन्म होगा वो जन्म के बाद वो भी ब्राह्मण ही कहा जाएगा। अर्थात उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता-पिता की संतान ब्राह्मण ही होती थी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। वैदिक काल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई वर्ण व्यवस्था सभी के द्वारा पूर्णता स्वीकार नहीं की गई। दूसरा कथन है, उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्रों में पुरोहितों का प्रभाव बहुत सीमित था। तो इन दोनों में से कौन सा कथन सही है? उपर्युक्त कथनों में से कौन से कथन सही हैं? आपको इन कूटों के माध्यम से आंसर देना, अर्थात पहला ऑप्शन ए में दिया जा रहा है कि कथन एक सही है, ऑप्शन बी में है कि कथन दो सही है, ऑप्शन सी में है कि ए और बी दोनों सही हैं। इसके बाद में ऑप्शन डी दिया जा रहा है कि ना तो एक सही है और ना ही दूसरा सही है। तो जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आठवें का इन जो चार कथन ये दिए जा रहे हैं कि option A B C D, इन, इन चारों में से कौन सा सही है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ये दोनों ही कथन सही दिए गए हैं और इसकी व्याख्या भी यहाँ पर दी जा रही है, जो कि व्याख्या बड़ी ही लंबी चौड़ी है लेकिन बहुत ही अच्छी है, ठीक है। इस बात को जानने में आपको रुचि भी होगी। कई लोगों ने ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया था। कुछ राजा स्वयं को पुरोहित से श्रेष्ठ मानते थे। कुछ लोग जन्म के आधार पर वर्ण विभाजन सही नहीं मानते थे। इसके अतिरिक्त कुछ लोग व्यवसाय के आधार पर लोगों के बीच में भेदभाव उचित नहीं समझते थे, जबकि कुछ लोग चाहते थे कि अनुष्ठान संपन्न करने का अधिकार सबको होना चाहिए। और छुआछूत की जो आलोचना है, ठीक है, कई लोगों ने छुआछूत की आलोचना की थी। और इस उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्र में, जैसे पूर्वोत्तर क्षेत्र जैसे इलाके में कई इलाकों में सामाजिक आर्थिक समानता बहुत ही कम थी और यहाँ पर जो पुरोहित थे उनका प्रभाव भी बहुत ही सीमित था, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। आज पूरे 25 क्वेश्चन है तो जल्दी जल्दी इन सभी को देखना है और नमा क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है, इसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन दिया जा रहा है कि पुरातत्वविदों ने जनपद नामक इकाइयों की कई बस्तियों की खुदाई की। ये जनपद, ये बस्ती बस्तियां निम्नलिखित में से किस और किन स्थानों पर स्थित हैं? पहला कि पुराना लाल किला जो कि दिल्ली में है, दूसरा हस्तिनापुर जो कि मेरठ में है, और तीसरा अतरंजी खेड़ा जो कि एटा में है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आंसर के लिए आप कुछ कूटों का उपयोग कर सकते हैं। ऑप्शन ए अर्थात केवल एक सही है, अर्थात ये जो पुरातत्वविदों ने पुरातत्वविदों ने जो जनपद नामक इकाइयों की इकाइयों की जो कई बस्तियां हैं इनकी खुदाई की है, ये जनपदी बस्तियां जो तो पुराना किला है जो कि दिल्ली में है, ठीक है, और या फिर जो तो ऑप्शन बी जो केवल पहला और तीसरा सही है, ठीक है, या फिर ऑप्शन सी केवल दूसरा और जो तीसरा सही है, या फिर ऑप्शन डी एक दो तीन तीनों सही हैं। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, अर्थात एक दो तीन तीनों सही हैं जो हमारे यहाँ पर। चलिए इसके आपको व्याख्या के अनुसार इसको समझाते हैं। दिया जा रहा है कि महायज्ञों को करने वाले राजा आगे चल करके जन के रा, राजा आगे चल करके जन के राजा ना होकर के जनपद के राजा माने जाने लगे थे। जनपद का शाब्दिक अर्थ जन्म के बसने की जगह होती थी होती है, ठीक है। पुरातत्वविदों ने इन जनपदों की कई बस्तियों की खुदाई की है। दिल्ली में पुराना किला जो कि उत्तर प्रदेश और इसके बाद में उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास में हस्तिनापुर और एटा के पास में अतरंजी खेड़ा इनमें से प्रमुख हैं। जनपदों के लोग चावल, गेहूं, जौ, धान और इसके बाद दाल, गन्ने, तिल और सरसों जैसी फसलों को उगाया करते थे। इन पुरास्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित धूसर पात्र क्या कहते थे, जिन्हें चित्रित धूसर पात्र के रूप में जाना जाता है। यहाँ से प्राप्त ये बर्तन कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। चित्रित धूसर पात्रों पर की गई चित्रकारी आमतौर पर सरल रेखाओं तथा ज्यामितीय आकृति के रूप में है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। आज पूरे पच्चीस क्वेश्चन है और दसवां क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर टेन दिया दिया जा रहा है कि गणों या फिर संघों पर निम्नलिखित में से किस शासक ने विजय प्राप्त की थी? Option A Maurya, option B Gupta, option C Kunas, ठीक है, ऑप्शन ऑप्शन डी है सातवाहन। तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात जो गढ़ थे और जो संघ थे इन पर गुप्त शासकों ने विजय प्राप्त की थी। अब इसके विषय में हम थोड़ी सी डिटेल में जानकारी प्राप्त करते हैं। यहाँ पर देखिएगा, कई शक्तिशाली राजा इन संघों को जीतना चाहते थे, इसके बावजूद भी उनका राज्य अब तक लगभग अब से लगभग 1500 वर्ष पूर्व तक चलता रहा था। अब इसके बाद में गुप्त शासक आए थे और गुप्त शासकों ने गढ़ और संघ पर विजय प्राप्त करके उन्हें राज्य में मिला लिया था, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन को। तो ग्यारहवां क्वेश्चन आप सभी लोगों के सामने है।
महाजनपदों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। महाजनपदों की कई, महाजनपदों की कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी। और कथन दूसरा दिया जा रहा है कि राजा सेना रखने लगे थे जिसे वेतन दिया जाता था। वेतन का संपूर्ण भुगतान आहत सिक्कों के रूप में दिया जाता था। इन दोनों में से कौन सा कथन सही है आप ही बताएंगे, जो कि इन कूटों का उपयोग करके। ऑप्शन ए केवल एक सही है, ऑप्शन बी अर्थात केवल दूसरा सही है, ऑप्शन सी अर्थात एक और दो दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी या ना तो एक सही है और ना ही दूसरा सही है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ग्यारह का ए होगा या बी होगा या फिर सी होगा और या फिर डी होगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ये जो ऑप्शन पहला वाला कथन दिया जा रहा है ये बिल्कुल करेक्ट है। महाजनपदों की कई राजधानियों के में किलेबंदी की गई थी। और जो दूसरा ऑप्शन दिया जा रहा है ये आधा सही है और आधा गलत है। क्यों, आइए देखते हैं व्याख्या में। लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा था। अब इसका यहाँ पर इस पॉइंट के मदद से हम जो गलत है उसको देखते हैं। अधिका, अधिकतर महाजनपदों की राजधानियां होती थी, कई राजधानियों में किलेबंदी की गई थी। ये किलाबंदी आक्रमण से सुरक्षा करती थी। ये राजाओं को समृद्ध और वैभव को, समृद्ध और वैभव को भी दर्शाती थी। अब राजा सेना रखने लगे थे। सिपाहियों को वेतन देकर के पूरे साल पर रखा जाता था। कुछ भुगतान आहत सिक्कों के रूप में होता था, ना कि पूर्ण भुगतान होता था। यहाँ पर इस कथन में दिया जा रहा है कि जो राजा लोग सेना रख, रखने लगे थे और उसमें उन्हें जो वेतन दिया जाता था, ठीक है, वेतन का संपूर्ण भुगतान आहत सिक्कों के रूप में होता था, ठीक है, जो कि ये गलत है। वेतन का जो भुगतान होता था ये कुछ भुगतान होता था आदत आहत सिक्कों के रूप में और बाकी भुगतान अलग तरीके से किया जाता था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट और अच्छा प्रश्न है। बारहवां प्रश्न दिया जा रहा है कि महाजनपदों की कर प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, उपज का एक बटे तीनवां हिस्सा कर के रूप में निर्धारित किया जाता था जिसे भाग कहा जाता था। दूसरा कथन है, कारीगरों को श्रम के रूप में कर का भुगतान करना होता था। तो इसके विषय में यहाँ पर इन कूटों की मदद से आप आंसर को दे सकते हैं। अर्थात ऑप्शन ए केवल एक सही है, ऑप्शन बी दूसरा कथन केवल सही है और जो पहला वाला ये गलत है, ऑप्शन सी केवल एक और दो यानी दोनों कथन सही है, और ऑप्शन डी ना तो एक सही है और ना तो दूसरा सही है, ये दोनों ही गलत हैं, ठीक है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिए कि बारह का ए होगा, बी होगा, सी होगा या फिर डी होगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा, अर्थात जो दूसरा वाला ये है ये कथन सही है और ये वाला गलत है, ठीक है। तो चलिए अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं।
व्याख्या बड़ी लंबी चौड़ी दी गई है। महाजनपदों के राजाओं का विशाल किले, राजाओं को विशाल किले और बड़ी सेना के लिए प्रचुर संसाधनों और इनके लिए पर्याप्त कर्मचारियों की आवश्यकता होती थी। अतः राजा लोगों द्वारा समय समय पर दिए जाने वाले उपहारों पर निर्भर न रह करके अब नियमित रूप से कर वसूलने लगे थे। अब जो कर वसूला जाता था उसकी दर क्या थी, अब इसके इसमें हम देखेंगे जो दो कथन थे उनकी व्याख्या को। फसलों पर लगाए गए कर महत्वपूर्ण थे क्योंकि अधिकांश लोग कृषक ही थे। प्राय उपज का एक बटे छेवां हिस्सा, ठीक है, ऊपर को क्या दिया जा रहा है, ऊपर दिया जा रहा है कि एक बटे तीसवां हिस्सा, एक बटे तीस, तीनवां हिस्सा, ठीक है, बल्कि है क्या एक बटे छेवां हिस्सा कर के रूप में निर्धारित किया गया किया जाता था, जिसे भाग कहते थे, ठीक है। और इसके बाद में नीचे दिया है कि कारीगर के ऊपर भी कर लगाए गए थे जो कि प्रायः श्रम के रूप में चुकाए जाते थे, जैसे कि एक बुनकर, लोहार या फिर सुनार, ठीक है। सुनार को राजा के लिए एक महीने में एक दिन काम करना पड़ता था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन को जो कि आप सभी लोगों के सामने है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जो कि आधे आधे क्वेश्चन हो चुके हैं। महाजनपदीय कर व्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, पशुपालकों को जानवरों या उनके उत्पादन के रूप में कर देना पड़ता था। दूसरा है, व्यापारियों को सामान खरीदने बेचने पर भी कर देना पड़ता था। तीसरा है, आखेट और संग्राहक कर से मुक्त थे, पूर्णतया मुक्त थे, ठीक है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा, उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही हैं? ऑप्शन ए केवल एक और दो सही है और जो तीसरा वाला ये गलत है, या फिर ऑप्शन बी दो और तीन सही है और जो पहला वाला ये वाला गलत है, या फिर ऑप्शन डी, ठीक है, नहीं ऑप्शन सी, ऑप्शन सी में दिया है कि एक और तीन सही है, ठीक है, जो कि दूसरा वाला गलत है। ऑप्शन डी में दिया जा रहा है कि एक दो तीन तीनों सही है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि option A B C D में से कौन सा सही होगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात जो पहला और जो दूसरा कथन है ये सही है, और जो ये आखेट एवं जो खाद्य संग्राहक थे ये पूर्णतया जो तो मुक्त नहीं थे कर से, इसके विषय में यहाँ पर चर्चा की जा रही है, आपको मिलेगा व्याख्या में। कथन एक और दो दोनों सही है, परंतु जो कथन तीन है ये गलत है, क्योंकि आखेटकों व संग्राहकों को जंगल से प्राप्त वस्तुएं राजा को कर के रूप में देनी होती थी, कुछ वस्तुएं कर के रूप में देनी होती थी, सभी नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को। फोर्टीन का आंसर और व्याख्या आप सभी लोगों के सामने है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, प्राचीन महत्वपूर्ण नगर कौशाम्बी निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? ऑप्शन ए मेरठ जो कि उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन बी गाजियाबाद जो कि उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन सी प्रयागराज जो कि उत्तर प्रदेश में, जिसे पहले इलाहाबाद के रूप में जाना जाता था, ऑप्शन डी वाराणसी जो कि उत्तर प्रदेश में है। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही, अर्थात आज का प्रयागराज जो कि पहले इलाहाबाद के नाम से जाना जाता था। कौशाम्बी नगर आधुनिक उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जिले में स्थित है, जहां से किले की दीवार के अवशेष मिले हैं। इसके एक भाग का निर्माण संभवतः आज से 2500 वर्ष पूर्व हुआ था। कौशाम्बी प्राचीन काल में वत्स महाजनपद की राजधानी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 को। क्वेश्चन नंबर 15 दिया जा रहा है कि महाजनपदी युग में कृषि क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए थे। इन परिवर्तनों के संदर्भ में निम्नलिखित प्रश्नों पर विचार कीजिए। पहला जो तो कथन दिया जा रहा है, पहला प्रश्न है हल्के हल्के फाल अब लोहे के बनने लगे थे। दूसरा है लोगों ने धान की धान के बीजों धान की खेती जो कृषि होती थी उसको बीज बीज छिड़ककर करने की बजाय धान के पौधों का रोपण करके शुरू कर दी थी, जो कि आज धान की खेती जिस टेक्निक से की जाती थी इस टेक्निक से लोग करने लगे थे। तो इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि उपर्युक्त कथनों में से कौन से कथन सही है, ऑप्शन ए ऑप्शन बी। ठीक है, ये पहला कथन है, ये दूसरा कथन है। ऑप्शन ए में दिया जा रहा है केवल पहला कथन सही है, दूसरा गलत है। ऑप्शन बी में दिया जा रहा है कि केवल दूसरा कथन सही है और पहला गलत है। ऑप्शन सी में यह दिया जा रहा है कि पहला और दूसरा दोनों ही कथन सही है। ऑप्शन डी में दिया जा रहा है कि ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही, अर्थात ये दोनों ही कथन बिल्कुल सही है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं, व्याख्या नहीं दी गई अर्थात इसको ऐसे ही समझाना होगा। हल्के हल्के जो फाल होते थे वो इस जो जो का ये जो समय आता है इस समय में क्या हुआ था, इस समय जो समय परिवर्तन हुआ था और हल्के फाल लोहे के बनने लगे थे। और इसके इसी समय पर क्या हुआ था कि लोगों ने धान की जो खेती थी उसको बीज छिड़ककर करने की बजाय से पौधों को पौधों का रोपण करके शुरू कर दी थी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 को। सोलहवां क्वेश्चन दिया जा रहा है कि मगध के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन ए, पहला कथन दिया जा रहा है कि गंगा और सोन नदियां मगध से होकर के गुजरती थी। दूसरा कथन है मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। तीसरा कथन है इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन से कथन सही हैं? ऑप्शन ए केवल एक सही है, ऑप्शन बी केवल एक और दो सही है, ऑप्शन सी केवल दो और तीन सही है, ऑप्शन डी केवल एक दो तीन, अर्थात तीनों ही सही हैं ये। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, मैं आपके लिए पांच सेकेंड का इंतजार कर रहा हूं। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन कौन सा सही है? इसका ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, अर्थात एक दो और तीन, ये तीनों ही कथन यहाँ पर सही दिए गए हैं। अब इसकी व्याख्या तो दी नहीं गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17 को।
क्वेश्चन नंबर 17 दिया जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन कौन मगध का शासक नहीं था? Option A Bimbisara, option B Prasenjit, option C Ajatashatru, option D Mahapadmananda. तो इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, अर्थात प्रसेनजित जो ये था ये मगध का शासक नहीं था। इसका यहाँ पर व्याख्या दी जा रही कि बिंबिसार, अजातशत्रु और जो पद्मानंद थे, ठीक है, महापद्मानंद थे, ये मगध के महत्वपूर्ण राजा थे, जबकि जो प्रसेनजीत था ये कौशल महाजनपद का राजा था। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 18 आप सभी लोगों के सामने है, निम्नलिखित में से कौन से कौन सा या फिर से नाम मगध नगर मगध की राजधानी नगर मगध की राजधानी कभी नहीं रहा है। पहला कथन है जो पहला दिया जा रहा है ये है राजगृह, दूसरा है पाटलिपुत्र, तीसरा है श्रावस्ती। इन तीनों में से कौन सा नगर ऐसा है जो कि मगध की राजधानी कभी नहीं रहा है? इसके लिए आपको कुछ कूट दिए जाए जिनकी सहायता से आप आंसर को दे सकते हैं। ऑप्शन ए अर्थात जो ए, केवल एक अर्थात राजगृह जो है ये मगध की राजधानी कभी नहीं रहा है, या फिर ऑप्शन बी अर्थात केवल एक और दो ये दोनों ही मगध की राजधानी कभी नहीं रहे हैं, या फिर ऑप्शन सी अर्थात केवल तीन जो श्रावस्ती है ये मगध की राजधानी कभी नहीं रहे हैं, या फिर ऑप्शन डी अर्थात एक दो और तीन यानी कि ये तीनों ही मगध की राजधानी कभी नहीं रहे हैं। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, अर्थात केवल तीन। श्रावस्ती जो ये मगध की राजधानी कभी नहीं रही है और इसके लिए आपको यहाँ पर व्याख्या भी मिलती है। बिहार का राजगृह जिसको आधुनिक राजगीर कहा जाता है, कई सालों तक मगध की राजधानी बनी रही है। इसके बाद में पाटलिपुत्र जो कि आज का पटना है, इसको भी राजधानी बनाया गया था, जबकि जो श्रावस्ती है इसको कौशल महाजनपद की राजधानी थी ये, ठीक है, ये मगध की राजधानी कभी नहीं बनाई गई थी। इसके बाद में आपको मिलता है क्वेश्चन नंबर 19 जो कि ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। दिया जा रहा है कि सिकंदर द्वारा उन अपने विश्व विजय अभियान के दौरान भारतीय उपमहाद्वीप में मगध की ओर कूच करने के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है सिकंदर की सेना ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया था। दूसरा कथन है सिकंदर की सेना भारत के शासकों के पैदल रथ और हाथियों की बड़ी बड़ी सेनाओं से भयभीत थी। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इन दोनों कथनों में से कौन सा कथन सही है। तो इसके लिए आप कुछ कूट का उपयोग कर सकते हैं। ऑप्शन ए केवल एक सही है, यानी कि जो ये वाला कथन सही है सही है, या फिर ऑप्शन बी अर्थात केवल दूसरा कथन सही है और ये पहला वाला गलत है। ऑप्शन सी ये दोनों ही कथन सही है, या फिर ऑप्शन डी ना तो एक सही है और ना ही दूसरा सही है। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि 19 का ए सही होगा या बी सही होगा या फिर सी सही होगा या फिर डी सही होगा।
चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात जो एक और दो कथन ये दिए जा रहे हैं, ये दोनों ही कथन सही हैं। इसकी यहाँ पर व्याख्या भी दी जा रही है और व्याख्या के अनुसार हम देखेंगे, पूरी बात को समझेंगे। उपर्युक्त दोनों कथन सही हैं। 2300 वर्ष पूर्व मेसिडोनिया का राजा जिसका नाम था सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। पूरी तरह से सफल न होने पर भी वह मिस्र और पश्चिम एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में ब्यास नदी के किनारे तक पहुंच गया था। ठीक है, जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा था तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया था। वे इस बात से भयभीत थे कि भारत के जो शासक हैं उनके पास में पैदल और रथ और इसके साथ साथ हाथियों की बहुत बड़ी सेना है। अब आप कहेंगे पैदल क्या, तो पैदल वाले सिपाही थे, जो कि आप लोग देखते हैं, जैसे कि आप लोगों ने बाहुबली मूवी देखी होगी, तो बाहुबली मूवी में जो वहां के जब बाहुबली लड़ता है तो उसके साथ में कुछ पैदल सिपाही होते थे, ठीक है, पैदल सैनिक थे। तो इसी प्रकार के जो हमारे यहाँ के जो भारत के शासक थे पहले, इनके पास में पैदल लोग थे, रथ भी थे और इसके बाद में हाथियों की बहुत बड़ी सेना भी थी। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को, ट्वेंटी, ठीक है, तो इसको भी देखते हैं। मगध के निकट ही बज्जी राज्य है, बज्जी की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? Option A Vishal Vaishali, Vishal Vaishali sorry, option B Mathura, option C Kaushambi, option D Champa. तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात वैशाली, जो मगध के राज्य ही, मगध के निकट ही एक राज्य था जिसका नाम था बज्जी, इसकी राजधानी थी वैशाली। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और इसकी व्याख्या को देखते हैं। इसकी व्याख्या बड़ी ही लंबी दी गई है, अर्थात ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मगध के निकट ही बज्जी राज्य था जिसकी राजधानी वैशाली अर्थात बिहार थी। यहाँ अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गढ़ या फिर संघ कहते थे। मथुरा, मथुरा की क्या थी? मथुरा जो है ये सुरसेन, इसके बाद में कौशाम्बी जिसके वत्स और चम्मा, इसके बाद में अंग महाजनपद की, अंग महाजनपद की राजधानी थी। अर्थात देखिएगा यहाँ पर मथुरा की राजधानी थी सुरसेन, कौशाम्बी की थी जो वत्स, इसके बाद में चम्मा है, चंपा, ठीक है, चंपा की थी अंग, ठीक है, तो ये अंग, अंग महाजनपद, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को, इक्कीसवां प्रश्न। गढ़ या संघ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, एक ही शासक के अधीन एक विशाल राज्य क्षेत्र गढ़ या संघ कहलाता था। दूसरा कथन है, बुद्ध तथा महावीर दोनों ही गढ़ या फिर संघ से संबंधित थे। तो आप इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि इक्कीसवें के कौन से कथन सही हैं, पहला कथन या फिर दूसरा कथन। इसके लिए आप कुछ कोड का उपयोग कर सकते हैं। ऑप्शन ए अर्थात केवल एक सही है, दूसरा वाला गलत है। ऑप्शन बी अर्थात केवल दूसरा वाला सही है और पहला वाला पहला वाला गलत है। या फिर ऑप्शन सी अर्थात ये दोनों ही सही हैं। या फिर ऑप्शन डी अर्थात दोनों ही ये ऑप्शन गलत हैं। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आपसे सिर्फ एक ही उम्मीद है कि आप सभी लोग हमको हमारे आंसर देने से पहले कमेंट बॉक्स में आंसर दिया करें।
चलिए अब इसका आंसर हम आपको देते हैं, इसका ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, अर्थात केवल दो, बुद्ध और जो महावीर थे ये दोनों ही गण या फिर संघ से संबंधित थे। ऊपर जो पहला कथन दिया जा रहा है कि एक ही शासक के अधीन एक विशाल राज्य जिसे गण या फिर संघ कहते थे, ये वाला ऑप्शन गलत है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं, पूरे पांच क्वेश्चन रह गए इसको साथ जोड़ के। इसकी व्याख्या में दिया जा रहा है कि गण शब्द का प्रयोग कई राज्यों, कई सदस्यों वाले समूह के लिए, राज्यों ने सदस्यों, ठीक है, कई सदस्यों वाले समूह के लिए किया जाता था। संघ शब्द का तात्पर्य संगठन या सभा से है। गण या संघ में एक से अधिक शासक होते थे, प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। ये सभी मिलकर विभिन्न अनुष्ठानों को संपन्न करते थे और सभाओं में बैठ करके बहस, बातचीत और वाद विवाद के जरिए फैसले लेते थे। स्त्रियां दास तथा कमकार, इन स्त्रियां जो थी, दास जो थे और जो कमकार थे, इन इन सभाओं में हिस्सा नहीं ले सकते थे। इसके बाद जो बुद्ध थे और महावीर थे, ये दोनों ही गण या फिर संघ से संबंधित थे। बौद्ध साहित्य में संघ के जीवन का बहुत ही सजीव वर्णन मिलता है। ठीक है, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22। ठीक है, दीर्घ निकाय निम्नलिखित में से क्या है? दीर्घ निकाय जो है ये इन चारों में से क्या है? ऑप्शन ए जैन ग्रंथ, ऑप्शन बी बौद्ध ग्रंथ, ऑप्शन सी ब्राह्मण ग्रंथ, ऑप्शन डी उपनिषद। तो ये जो दीर्घ निकाय है ये क्या है इन चारों में से? तो जल्दी से हमको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि 22 का ए सही है या बी सही है या फिर सी सही है या फिर डी सही है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात जो दीर्घ निकाय है ये एक बौद्ध ग्रंथ है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आप सभी लोगों के सामने question number thirteen twenty three thirteen twenty three बिल्कुल आप सभी लोगों के सामने है। दीर्घ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है, इसे कितने वर्ष पूर्व लिखा गया था? ऑप्शन ए लगभग 2500 वर्ष पूर्व, ऑप्शन बी लगभग 1500 वर्ष पूर्व, ऑप्शन सी लगभग 2300 वर्ष पूर्व, ऑप्शन सी डी अर्थात लगभग 1600 वर्ष पूर्व। तो इसका आंसर अब हम आपको देते हैं, ये ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। अर्थात जो ये दीर्घ निकाय है इसको आज से लगभग 2300 वर्ष पूर्व लिखा गया था, अर्थात 2300। अब आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14 को। अजात शत्रु बज्जी संघ, अजात शत्रु बज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था। उसने उस विषय पर सलाह के लिए अपने एक मंत्री मंत्री को बुद्ध के पास में भेजा था। अजात शत्रु के उस मंत्री का नाम लिखित में से नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो ऑप्शन ए, जो अजात शत्रु ने बज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था तब उसने अपना एक मंत्री भेजा था जिस जिसका नाम क्या था ये आपको बताना है। किसके पास भेजा था? बुद्ध के पास भेजा था। किसके लिए? सलाह लेने के लिए। तो ऑप्शन ए इसका नाम था सुनित, ऑप्शन बी इसका नाम था चेटक, ऑप्शन सी इसका नाम था एक मिनट, बसकार, ठीक है, ऑप्शन डी इसका नाम था जीबक, ठीक है। ऑप्शन सी जो दिया है वो ये बसकार, ठीक है। अब आइए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, अर्थात अजातशत्रु ने वज्जी पर आक्रमण करने से पूर्व अपने एक बुद्ध हैं, अपने एक मंत्री को बुद्ध के पास में सलाह लेने के लिए भेजा था, तो उस मंत्री का नाम था बसकार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15 को, जो कि आज का लास्ट प्रश्न है। एथेंस में प्रजातंत्र या गणतंत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन व्यवस्था की स्थापना की थी जिसे प्रजातंत्र या गणतंत्र कहते हैं। ऑप्शन अर्थात कथन दूसरा दिया जा रहा है, ऑप्शन नहीं कथन दूसरा दिया जा रहा है कि एथेंस में एक सभा थी, एक सभा में सभी नागरिक भाग ले सकते थे, ठीक है, इस जो सभा थी इसमें सभी नागरिक भाग ले सकते थे। और इसके बाद में तीसरा कथन दिया जा रहा है कि औरतों और नागरिक, औरतों और नागरिकों का दर्जा नहीं था, नहीं मिलता था, मतलब औरतों को नागरिकता का दर्जा नहीं मिलता था। सॉरी यहाँ पर मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था। और औरत और जो औरतें होती थी इनको नागरिक का दर्जा नहीं मिलता था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके आंसर की ओर बढ़ते हैं। तो इसके यहाँ पर चार दिए जा रहे हैं कथन, इनके सहायता से आपको आंसर देना है। केवल एक सही, अर्थात इसमें जो ये वाला कथन दिया सही है, या फिर ऑप्शन बी केवल दूसरा सही है, या फिर ऑप्शन सी केवल एक और दो सही है, या फिर ऑप्शन डी एक दो तीन तीनों सही है। चलिए इसका आंसर हम आपको देते हैं, इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ये तीनों ही कथन सही है। अब इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं। व्याख्या दी जा रही है कि यह व्यवस्था लगभग 200 साल तक चली थी। वहां पर 30 साल से ऊपर के उन सभी पुरुषों को पूर्ण नागरिकता प्राप्त थी जो कि दास नहीं थे। वहां एक सभा थी जो कि महत्वपूर्ण विषय पर निर्णय लेने के लिए साल भर में कम से कम 40 बार बुलाई जाती थी। इस सभा में सभी नागरिक भाग ले सकते थे। यहाँ पर औरतों को नागरिक का दर्जा नहीं था। व्यापारियों तथा शिल्पकारों के रूप में एथेंस में रहने रहने और काम करने वाले बहुत से विदेशियों को भी यहाँ पर यहाँ जो तो एवं जो विदेशी वहाँ पर रहते थे उन्हें भी एवं यहाँ पर खादान खादानों खेतों और जो घरों खादानों खेतों घरों और कार्यशालाओं में काम करने वाले जो दास थे उनको भी नागरिकता नहीं मिलती थी, ठीक है। अर्थात जो यहाँ के निवासी थे, ठीक, कहाँ के, एथेंस के, ठीक है, और जो पुरुष थे जिनकी उम्र थी तीस साल से ऊपर, उनको ही केवल नागरिकता मिलती थी, बाकी अलावा और किसी को नहीं मिलती थी। तो हमारे आज के इस चैप्टर में इतने ही प्रश्न थे और आप सभी लोगों से एक हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारे Videos को शेयर जरूर कर दिया करें और पर डे शाम को सात बजे इसी प्रकार से प्रत्येक चैप्टर के आप लोगों को वीडियो मिलेंगे, ओके। और आप लोगों को एक जानकारी दे दें कि हमारे इस दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर UPSC civil service exam IAS की तैयारी स्टार्टिंग से एक proper way में कराई जा रही है और नोट्स भी दिए जा रहे हैं। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और साथ ही साथ हमारे Videos को शेयर जरूर कर दिया करें। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।